नमस्कार, वंदे मातरम। मैं हूँ shyamgiri, आप देख रहे हैं हमारा चैनल Mudda Bharat ka। Mudda Bharat ka यानी मुद्दा Maharashtra Chunav का। यह Maharashtra Chunav एकदम चुनाव प्रचार अंतिम चरण में एकदम है और अब जो है 20 तारीख को जो चुनाव प्रक्रिया है उसके लिए वोटिंग की शुरुआत होगी। फिलहाल जो मामला है, अभी जो प्रचार हुए हैं उसमें काफ़ी चीज़ें सामने आई हैं। अभी भी devendrafadnavis जी ने कहा है कि चुनाव के बाद यानी 23 नवंबर के बाद बहुत से दुकानें और लोग खिड़की दरवाजे खुलने वाले हैं। कौन कहाँ रहेगा, कहाँ किस स्थिति में रहेगा, कुछ कहा नहीं जा सकता। उनका इशारा uddhavthackeray भी हो सकते हैं, क्योंकि पिछले दिनों हमने अपने वीडियो में भी कहा था और कई अखबारों में भी प्रकाशित होकर आई थी खबरें कि devendrafadnavis का और uddhavthackeray का रात को 12 बजे मिलना एक अलग काफ़ी जो है हंगामेदार न्यूज़ थी ये और काफ़ी चर्चित न्यूज़ रहा ये कि क्या दो हज़ार उन्नीस के तरह uddhavthackeray फिर कोई पलटी मारने वाले हैं, क्योंकि अब महाराष्ट्र के पलटू राम अगर कहा जाए तो uddhavthackeray को कह सकते हैं, अगर ऐसा स्थिति बनी तो, क्योंकि एक बार पलट चुके हैं, दूसरी बार अगर यू टर्न मार के आते हैं तो पलटू राम ही कहे जाएंगे, अलग बात है।
चर्चा में रहा बिल्कुल।
तो आज हमारा चर्चा का विषय यही है कि महाराष्ट्र की राजनीति में क्या होने वाली है 23 नवंबर के बाद, क्योंकि सबकी निगाहें 20 नवंबर को चुनाव की तो है ही, 23 नवंबर की जो रिजल्ट है उसकी निगाहें सबका सबका टिका हुआ है, क्योंकि 2019 के बाद महाराष्ट्र की राजनीति की अगर बात करें तो पूरे देश नहीं विदेशों में चर्चा का विषय रहा है, क्योंकि यहाँ पर स्थितियाँ परिस्थितियाँ काफ़ी जो राजनीतिक फायदे के लिए लोग जो है कुर्सी की खातिर जो है काफ़ी चीज़ें यहाँ पर आगे पीछे हुई। हमारे साथ में नवभारत के वरिष्ठ पत्रकार हैं शिव प्रकाश मिश्रा जी, काफ़ी अनुभव रखते हैं राजनीति में, तो हम इनसे ही जानेंगे कि क्या इस devendrafadnavis का जो इशारा है क्या कुछ कहता है।
नमस्कार।
सर क्या कहेंगे आप?
देखिए, महाराष्ट्र का जो इस बार का विधानसभा चुनाव है ना, वो बिल्कुल कई मायनों में अलग है।
जी। जी।
आप देख रहे होंगे, हम लोग तो कम से कम उन्नीस सौ पंचानवे से लेकर अब 2024 तक लगभग 30 सालों से हम लोग महाराष्ट्र में महाराष्ट्र का चुनाव जो है कवर कर रहे हैं, महाराष्ट्र की राजनीतिक जो है गतिविधियों से रूबरू होते रहे हैं।
जी।
लेकिन इस बार की जो राजनीतिक गतिविधि है, राजनीतिक समीकरण है, वो बिल्कुल अलग दिखाई दे रहा है।
जी।
अब वैसे जनता को भी समझ में आ रहा है बहुत सारी चीजें, जैसे आपने uddhavthackeray जी की बात की कि uddhavthackeray जी इधर जा सकते हैं, उधर जा सकते हैं, पलटू राम की भूमिका में पलटू राम अल्टू राम तो हैं, लेकिन मैं देख रहा हूं कि पार्टियों में भी गजब का एक तरीके का बहुत ज्यादा समन्वय का अभाव नहीं देख दिख रहा है।
जी, जी, जी।
जैसे महाविकास आघाड़ी की बात है, कांग्रेस और उद्धव की शिवसेना में कोई ज्यादा समन्वय नहीं दिखाई दे रहा है।
जी।
उसी तरह महाविकास आघाड़ी में भी बीजेपी सबसे बड़ा दल है, सबसे ज्यादा उम्मीदवार उन्होंने खड़ा किए हैं, उम्मीदवारों की अदला बदली भी हुई है। और उसी तरह बीजेपी के जैसे devendrafadnavis जी कहे, वो तो महाराष्ट्र की राजनीति के एक चाणक्य sharadpawar जी हैं, दूसरे चाणक्य devendrafadnavis जी हैं।
devendrafadnavis
तो ये दोनों में एक तरह का द्वंद्व चल रहा है। वो अपनी पार्टी को लेकर चाह रहे हैं कि मेरा स्ट्राइक रेट बढ़ जाए और शरद पवार चाह रहे हैं कि मेरा स्ट्राइक रेट बढ़ जाए। सबको अपने अपने स्ट्राइक रेट की चिंता है। देखिए मैं साफ कह रहा हूँ।
और सभी को जो है सत्ता में आने की चिंता है।
जी जी बिल्कुल, सत्ता नहीं, देखिए सत्ता के लिए ही तो लड़ाई हो रही, सत्ता की ही लड़ाई है अल्टीमेटली।
बिल्कुल।
ये चुनाव सत्ता के लिए है। जहां देखिए इस समय जैसे माननीय मुख्यमंत्री eknathshinde जी का ही ले लीजिए, वो अपने ट्रैक पर हैं अपने तरीके से।
जी।
उन्होंने उनके अस्सी उम्मीद, हाँ, आता पुढची तैयारी, तो वो अपना काम दिखा रहे हैं।
केल, केल, केलय काम भारी, आ, आता पुढची तयारी।
उनका काम उन्होंने दो ढाई सालों में निर्विवाद रूप से अच्छा काम किया है उन्होंने, और एक तरीके से इस महायुति को वो अपना एक बीच का रास्ता निकाल कर वो लेकर चलते रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, काम बोलता है, काम बोलता है।
हालांकि उनको ही पता नहीं था कि ajitpawar आके गोद में बैठ जाएंगे, तो बैठे गोद में ajitpawar, लेकिन इससे उनको ज्यादा फर्क नहीं पड़ा है। उनका एक अपना लक्ष्य निर्धारित किया हुआ है।
जी जी।
उसी तरह, अ, उप मुख्यमंत्री जिनका नाम ले रहे हैं आप, अ, फडणवीस जी, उन्होंने भी अपना एक अलग लक्ष्य निर्धारित किया हुआ कि बीजेपी को कैसे ज्यादा से ज्यादा हम सीटें लाएं ताकि मेरी प्रतिमा जो है वो बनी रहे।
devendrafadnavis वो
उनका तो टारगेट है बिल्कुल 110 से 115, वो आए ना आए, कुछ लोग कह रहे हैं 100 के नीचे जाएगी, कुछ लोग कह रहे हैं 80 के नीचे, अ, बीजेपी जा रही है।
उनका करियर दाव पे लगा हुआ है इस, इस चुनाव में।
तो वो देखिए अब धर्म युद्ध की बात वो करने लगे हैं, वोट जिहाद की बात करने लगे हैं।
जी जी जी।
तो जिस तरीके का जैसे आपने कहा वो चरम पर पहुंच चुका है इलेक्शन, अब दो दिन में सारा प्रचार खत्म हो जाएगा, तो मतदाताओं को किसी न किसी तरीके से ललचाने में, अपनी ओर करने में कोई कसर बाकी नहीं रही। वही हाल है महाविकास आघाड़ी का कि वो किसी तरह मुस्लिम वोटों का एकदम ध्रुवीकरण हो, बिल्कुल सही कहा आपने, और इसको आगे लेकर कुछ चले दलित।
ध्रुवीकरण करें।
लेकिन एक बात ये भी तय है, आपको मैं बता दूं कि लोकसभा की तरह विधानसभा के रिजल्ट नहीं, नहीं आने वाले हैं।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
इसमें ये अंतर रहेगा। हो सकता है कि दोनों 125-25 पे आए और जो बाकी के, अ, 25-30 लोग हों।
अपक्ष <laughs>
अब दावा तो मनसे भी कर रही है कि हमारी, उम, जो हाँ की रोल में रहेंगे, मतलब हमारी मदद से ही, अ, महायुति की सरकार बनेगी।
की रोल, की रोल में रहेंगे।
तो ये सो सारा जो है ना, कल-, मतदाता भी थोड़ा कंफ्यूज्ड है, लेकिन इतना तय है कि लोग अपने अपने मतदाताओं को पकड़ने में, अपना अपना वोट बैंक जो है उसको बरकरार करने में लगे हुए हैं, मेहनत कर रहे हैं। आ, इन के प्रकार लोगों की अलग-अलग तरीके से आप देख रहे होंगे सभाएं भी जो तेजी से तेजी चल रही हैं। बीजेपी ने तो पूरा उत्तर प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश, राजस्थान, वहां के मंत्रियों, सीएम तक को उतार दिया है।
जी। सबको उठा रहा है। जी।
उत्तर प्रदेश के सीएम देखिए, उनका तो एक चल ही रहा है बहुत बड़ा कटेंगे तो बटेंगे का नारा, और बहुत तेजी से, हाँ वही सॉरी, बटेंगे तो कटेंगे नारा इनका भी है कि भाई रहेंगे तो जुड़ेंगे, ये करेंगे, सब अपने अपने तरीके से कर रहे हैं।
बटेंगे तो कटेंगे।
लेकिन ये जो चीजें हैं धर्म पर, थोड़ी जाति पर, हालांकि मतदाताओं में भ्रम की स्थिति है, लेकिन धर्म जात की राजनीति हावी है और इसमें कौन बाजी मारता है, कौन किस पर वो करता है, इसमें कुछ कहा नहीं जा सकता।
कहा नहीं जा सकता।
लेकिन ये तय है कि लड़ाई बहुत तगड़ी है इनमें और ये लोग अपना दमखम खूब तरीके से दिखा रहे हैं सबके लिए।
जी।
माननीय अजीत पवार हूँ या शरद पवार जी हों, इसमें उद्धव ठाकरे के लिए भी जो आपने कहा ना, उद्धव ठाकरे के लिए भी करो या मरो की ही लड़ाई है। उद्धव ठाकरे को भी अपना जो है वजूद सबसे ज्यादा दिखाना है।
बिल्कुल, बिल्कुल। सॉरी।
हालाँकि वो इसमें कमजोर कड़ी साबित हुए हैं। जो आपने कहा ना, उद्धव ठाकरे जो है थोड़ी कमजोर कड़ी साबित हुए हैं, नंबर तीन पे जाते हुए दिख रहे हैं जिस तरीके से, तो वो इसमें अलग-अलग तरीका अपना रहे हैं, अलग-अलग, क्योंकि महाराष्ट्र सर बहुत बड़ा है।
यानी नंबर 3 में जाते हुए दिख रहे हैं।
जैसे जैसे पश्चिम महाराष्ट्र के मुद्दे अलग हैं, विदर्भ के मुद्दे अलग हैं, उत्तर महाराष्ट्र के मुद्दे अलग हैं, मुंबई और कोकण के मुद्दे अलग हैं, तो कोई कहीं कोई कहीं भारी पड़ता दिखाई दे रहा है।
बिल्कुल। कोंकण के अलग है। जी।
तो इससे थोड़ा सा ये लग रहा है कि एक तरफा तो माहौल नहीं है और इसमें जो वोटरों तक घुस पाया, ज्यादा से ज्यादा वोट ले पाया, अपने मतों का जो ध्रुवीकरण कर पाया, वो आगे निकल जाएगा।
बिल्कुल।
इसमें ऐसा नहीं लग रहा है कि एक तरफा माहौल है। जो महायुति अपने तरीके से मेहनत कर रही है, महाविकास आघाड़ी अपने तरीके से। अब बिसात बिछाए हैं, जिसका जो है जो आगे निकल जाए।
बिल्कुल। क्या क्या स्कोर दे रहे हैं आप? महाआघाड़ी और महायुति दोनों आमने-सामने लड़ रही है। कांग्रेस एक तरफ है, एक तरफ बीजेपी है, एक तरफ दो, दो, दो शिवसेना है, दो कांग्रेस एनसीपी अलग-अलग भागों में बटी हुई है।
देखिए, इसमें मैंने एक बार पहले भी कहा था कि जहाँ तक लड़ाई की बात है तो बीजेपी और कांग्रेस जो है ना आमने सामने है, और उसी तरह दोनों शिवसेना आमने सामने है और दोनों एनसीपी आमने सामने है।
जी, बिल्कुल। आमने-सामने, दोनों एनसीपी आमने-सामने।
अब फर्क स्ट्राइक रेट का है, अगर कांग्रेस का स्ट्राइक रेट बढ़ जाता है तो वही तो बताएँ 20-25 सीटों का मामला है, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
ऐसा सामने मतलब जमीनी स्तर पर इस तरह दिखाई दे रहा है कि 20-25 सीटों का दोनों में अंतर आ रहा है कि 20-25 सीटें या तो आगे वो निकल गए, अगर वो 130 पे आए तो वो 160 पे चले जाएँगे, वो 130 पे आए तो ये 160 पे निकल जाएँगे। ऐसा दोनों तरफ से दावे हो रहे हैं कि 160 सीट।
फिलहाल फिलहाल हम क्या कह सकते हैं?
लेकिन फिलहाल जि, जिस तरीके का माहौल चल रहा है ना, थोड़ा अलग अलग है। जैसे मुंबई कोकण में, मुंबई और कोकण में, कोकण क्षेत्र और मुंबई में महायुति हावी रहेगी, इसमें डाउट नहीं है।
हावी है।
जहाँ तक हम लोग देख रहे हैं, आपको भी अंदाजा आया होगा कि मुंबई में जिस तरीके का पिछले लोकसभा में वो माहौल था कि चार सीटें लोकसभा की जैसे सीधे उधर चली गई थी और दो सीटें इनके पास आई थी मात्र, लेकिन इस समय ऐसा ऐसा नहीं, इस तरह का माहौल नहीं रहेगा। मुंबई में भी महायुति मतलब माननीय एकनाथ शिंदे जी की शिवसेना को मिलेगा, बीजेपी को भी मिलेगा। उसी तरह थाने तो थाने तो देखिए माननीय एकनाथ शिंदे जी का गढ़ ही है थाने जिला।
गढ़ है पूरा।
इस महायुति यहाँ भी अच्छा परफॉर्मेंस करेंगी, लेकिन कुछ स्थानों पर बीजेपी की थोड़ी सी सीटों को लेकर प्रॉब्लम चल रही है, जैसे नई मुंबई का मामला है, नई मुंबई का जो बेलापुर विधानसभा सीट है, तो इधर बगल में आ जाइए आप बेलापुर के आगे एरोली, तो वहाँ गणेश नाइक जी हैं।
बेलापुर।
गणेश नाइक जी तो निस्संदेह बड़े नेता हैं बीजेपी, उनका एक अपना औरा है, वो एक सर्वमान्य टाइप का उनका एक चला रहा है कि सर्व धर्मों में उनका एक उनकी स्वीकारती रही है, तो इसलिए उनकी सीटें बच सकती हैं, लेकिन वहाँ सीट खतरे में है।
मन आगे
उल्हासनगर की बात भी हो रही है, लेकिन एकनाथ शिंदे जी की जो पिछली बार जो शिवसेना की पांच की पांच सीटें थी वो बरकरार रखने की पूरी संभावना है, तो ये अपनी सीटें तो बरकरार रख पाएंगे, इसमें कोई संदेह नहीं है।
जी। तो हम आ, क्या महायुति को डेढ़ सौ सीट दे सकते हैं आज की तारीख, आज के समय में?
Maha Maha
क्योंकि क्योंकि हर रोज यहाँ पर स्थिति परिस्थिति बदल ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रही है।
बदल रही है। जी जी जी
इसमें महायुति और महाआघाड़ी को शॉर्टकट में हम बोल सकते हैं कि कौन कितने पानी में रह सकता है।
जी जी
ये जो हम
नहीं, वही हमने कहा निर्दलीय भी बड़ी भूमिका है। महायुति को अगर आप डेढ़ सौ डेढ़ सौ सीटें अगर महायुति को नहीं देंगे तो 130 से भी कम नहीं दे सकते आप।
तेईस नवंबर को क्या अच्छी पिक्चर देखेंगे आप? कम नहीं दे सकते।
जो परिस्थितियां हैं जिस तरीके से चल रहे हैं, डेढ़ सौ नहीं देंगे तो 130 से तो उनको कम नहीं आना है, और वही उन्होंने भी बनाया है।
130 भी अगर आती है तो काफी महाआघाड़ी
और महाविकास आघाड़ी का भी आप 120 से नीचे नहीं आएंगे, ऐसा मुझे लगता है।
नहीं दे
परफॉर्मेंस वाइज अगर कांग्रेस की परफॉर्मेंस अच्छी रही तो कांग्रेस आगे निकल जाएंगे। यहाँ बीजेपी की थोड़ी परफॉर्मेंस आगे रही। देखिए स्ट्राइक रेट जो है माननीय मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जी की शिवसेना का और शरद पवार जी की एनसीपी का स्ट्राइक रेट अच्छा रहेगा, इतना तय है, क्योंकि इनका स्ट्राइक रेट जैसे कम सीटें भले उन्होंने उनके पास हैं दोनों, दूसरे नंबर की ये दोनों पार्टियों में दूसरे नंबर की ये पार्टियां हैं समझ लीजिए, तो दूसरे नंबर पे इनका स्ट्राइक रेट अच्छा रहेगा। तीसरे नंबर पे जिस तरह से उद्धव ठाकरे वहां तीसरे नंबर पे जाएंगे और यहाँ ajitpawar का तीसरे नंबर पर जाना तय है। तो स्ट्राइक रेट जिसका अच्छा रहा थोड़ा तो वो निकल सकते हैं।
तो जिस तरह से आप देख रहे हैं कांटे की टक्कर बता रहे हो आप, तो क्या लगता है खिड़की दरवाजे लोगों को खुलेंगे?
हम्म।
क्योंकि चार पार्टियों के खिड़की दरवाजे हैं, दो पार्टी तो कंफर्म है कि कांग्रेस और बीजेपी आमने सामने रहेगी, वो वो तो वो तो मिलन होगा नहीं, लेकिन बाकी चार जो जो पार्टियां हैं उनके खिड़की दरवाजे को क्या देख रहे हैं आप?
खिड़की जी आमने सामने रहेगी। जी जी नहीं मिले। हाँ, बस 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 जो चार पार्टियां हैं नहीं, उनके खिड़की दरवाजे ये होगा। देखिए सबसे बड़ी चीज अगर कांग्रेस, जैसे मैंने कहा ना, अगर कांग्रेस 80 के ऊपर जाती है, 80 के ऊपर अगर कांग्रेस जाती तो उनके साथ वाले जो हैं उनके साथ बने रह सकते हैं, और इसी तरह 80-90 के ऊपर अगर बीजेपी जाती है तो उनके साथ वाले उनको बने रहेंगे।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
अगर ये भी नीचे आए तो असमंजस का माहौल जरूर रहेगा।
हम्म।
सब खिड़की दरवाजे तब खोलेंगे, खेला होगे तब खेला होगा।
मतलब खेला खेला होबे खेला होबे
मैं मजबूत यही है दो पिलर, एक तरफ कांग्रेस है, एक तरफ बीजेपी है, और कांग्रेस बीजेपी से आगे निकल गई तो फिर खेला हो सकता है।
जी।
उसी तरह बीजेपी अगर
ऐसा भी ऐसा भी खेला हो सकता है थर्ड फ्रंट आ जाए, यानी कि कांग्रेस भी अलग हो जाए, बीजेपी भी अलग हो जाए, बाकी चारों मिलकर सरकार बना सकते।
ये कम संभावनाएँ दिखाई देती हैं, क्योंकि बिना कांग्रेस या बीजेपी को लिए सरकार नहीं बनेगी।
जी।
ये बात आप तय है कि बिना कांग्रेस और बीजेपी को लिए सरकार ही बने, क्योंकि इनके जी।
क्यों नहीं क्यों नहीं क्यों नहीं संभव है? अगर तीस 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 चालीस चालीस सीटें अगर ये लोग निकालते हैं तो चारों मिलके भाई सीएम अजीत दादा बोलेंगे अजीत दादा बोलेंगे हमको सीएम बनाओ बाकी सब लोग आ जाओ साथ में।
नहीं नहीं, लेकिन नहीं, चारों मिलकर कांग्रेस <laughs> नहीं, इतना इतना बड़ा उलटफेर तो नहीं दिखाई देता।
नहीं दिख रहा है।
अजित पवार जी 15 से 20 सीटें अगर अजित पवार जी की आती हैं तो वो ये भूमिका निभा सकते हैं, यहाँ भी वहाँ भी। ये है कि अजित पवार जी की भूमिका महत्वपूर्ण होगी।
जी।
अजित पवार अगर बदले, लेकिन इस तरह की स्थिति मुझे नहीं दिखाई देती, क्योंकि केंद्र में एक तरीके की ठीक मजबूत, पूरी तरह मजबूत तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन डर डर है कि अगर इस तरह का कुछ खेला होना शुरू हुआ तो वो सेंट्रल से खेला शुरू हो जाएगा।
हम्म। डर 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 ईडी सीबीआई के भी रहेगी। डर तो रहेगी। जी।
और एक बात एक मैं और आपको बता दूँ, इससे भी महायुति का एक मुंबई, थाने और एक चीजों में कि जो उनको ये लग रहा है जो विकास काम चल रहे हैं, आम जनता में भी मैं बात कर रहा हूँ, कुछ लोगों को लग रहा है कि जो विकास काम चल रहे हैं, यदि महाविकास आघाड़ी की सरकार आ गई तो ये काम प्रभावित निश्चित रूप से होंगे, क्योंकि सेंट्रल और स्टेट का जब समन्वय नहीं रहेगा तो ये, हाँ, ये इसके ढाई साल देखा है, हालाँकि कोरोना भी था, लेकिन ये बात बिल्कुल सही है कि कहीं भी और भी स्टेट में देख लीजिए, खींचतान बहुत ज्यादा होगी और खींचतान का प्रभाव जो है वो विकास कार्यों पर पड़ेगा, सरकार की नीतियों पर पड़ेगा।
जी सॉरी। हाँ हाँ। प्रभावित हो जाएगा। लोगों ने देखा है ढाई साल ढाई साल देखा है ना। खींचतान तो होगी।
अब केंद्र की नीतियाँ जिस तरह से लागू होती रही हैं, राज्य लागू करता है या केंद्र की मदद राज्य को जिस तरह से मिलती है ना, भरपूर मदद मिली है पिछले ढाई सालों में केंद्र ने दी है, खुल खोल कर दिया है।
बिल्कुल बिल्कुल। स्वीकार करना होगा।
अब देखिए सत्तर हजार करोड़ का ये प्रोजेक्ट सबसे बड़ा देखिए ये यहाँ पोर्ट बन रहा है पालघर में, बहुत सारी मेट्रो के काम चल रहे हैं, मोन और बाकी चीजें काम चल रहे हैं, लेकिन इसमें असर पड़ना निश्चित है, स्वाभाविक है।
जी। स्वाभाविक, निश्चित, तय तय।
अगर नहीं पड़ा, अगर नहीं सरकार आई तो दोनों तरफ से, तो इसमें जनता के लिए थोड़ा सा सोचने वाली बात है।
मुश्किल है।
बाकी ग्रामीण क्षेत्रों में अलग-अलग समस्याएँ हैं। मुख्यमंत्री की लाडली बहन योजना जो है उनकी बहुत तेजी से अंदर फैली हुई है। ये बात सही है कि उनका एक लक्ष्य है कि चार से पाँच परसेंट वोटर अगर इधर हो गए तो काफी फर्क पड़ने वाला है।
काम बन जाएगा, बिल्कुल।
किसानों का भी है, मराठा समाज का भी जो आप बोल रहे हैं लोग तैयारी कर रहे हैं, उनकी भी समस्या है। मराठा समाज का जो आरक्षण का जरांगे फैक्टर, लेकिन लोकसभा में जिस तरह जरांगे फैक्टर ने काम किया, ये विधानसभा में वो काम नहीं किया, क्योंकि उनके अभी अपने उम्मीदवार खड़े हैं, पाँच पाँच हम्म, पाँच पाँच हजार, तीन तीन हजार से मजबूरियां हैं सर, में भी मराठा आरक्षण नहीं दे पा रही है, इसमें बहुत सारी चीजें आ रही हैं, तो ये थोड़ा बरगलाने वाला काम कम हुआ है दोनों तरफ से।
और लोगों को पता भी हो गया है क्या क्या हो रहा है, क्या मजबूरी है। सरकार चाह सरकार चाह के भी मराठा आरक्षण नहीं दे पा रही।
दोनों तरफ से भी रेवड़ी का काम शुरू है, ये भी सब जान रहे हैं, लेकिन जनता भी काफी जागरूक है इस बार। जनता को अगर लगेगा कि नहीं कुछ चीजें अस्थायी रूप से अच्छी होनी है तो वो सोच रही है, इसीलिए लग रहा है कि एक तरफा माहौल नहीं।
जी। हाँ। धन्यवाद मिश्रा जी। तो एक तरफा माहौल नहीं है, है कांटे की टक्कर, लेकिन किसकी कितनी स्थिति है, परिस्थिति है, इसी पर हम चर्चा कर रहे थे। आपको क्या लगता है, आपकी प्रतिक्रिया हमें ज़्यादा महत्व रखता है, क्योंकि आप जहाँ जहाँ जिस इलाके से आप लोग कमेंट करते हो, हम तो वहाँ पहुँच नहीं सकते, लेकिन आप लोग जो बोलते हैं उससे हम जो काफ़ी कुछ आकलन लगा सकते हैं उसके ऊपर।
जानकारी मिलती है।
तो बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा चैनल Mudda Bharat ka। आपकी प्रतिक्रिया दीजिए, चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि विधानसभा चुनाव की पल पल की जानकारी, एक एक चीज़ की जानकारी हम अंदर की खबरें आप तक जरूर पहुंचाएंगे। देखते रहिए चैनल Mudda Bharat। धन्यवाद सर, धन्यवाद, जय हिंद।
धन्यवाद।